एनएचपीसी की तरफ से न्यू एडवर्टाइजमेंट जारी कर दिया गया है जूनियर इंजीनियर के लिए। इससे पहले जो वैकेंसी निकली थी जूनियर इंजीनियर के लिए उनको कैंसिल कर दिया गया था। अभी फ्रेश एडवर्टाइजमेंट जारी किया गया है जिनमें कि सभी लोग फिर से अप्लाई कर सकते हैं। इनमें जूनियर इंजीनियर के पोस्ट पे आपका डिप्लोमा और बीटेक क्वालिफिकेशन है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको जारी कर दिया गया, परमानेंट जॉब है, ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसमें सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल ब्रांच है, तो जो भी कैंडिडेट इसमें एलिजिबल होते हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, जरूर से कर सकते हैं। और मैं कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक जरूर से देखिए, लाइक नहीं किया तो जरूर से एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिनसे कि जो भी सारी वैकेंसीज आती है टेक्निकल फील्ड की इस चैनल पर आपको मिलती रहेगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं ये एनएचपीसी का ऑफिशियल वेबसाइट है। इसके करियर सेक्शन में अभी आपको recruitment for the post of junior engineer civil electrical mechanical in NHPC ये वैकेंसी एडवर्टाइजमेंट जारी कर दिया गया है। मैं आप लोग का डायरेक्ट इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है मैं ओपन करके दिखाता हूँ और अच्छे से आप लोग को बताता हूँ, क्लियर डिटेल सभी कुछ आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएगा। इसका जो एप्लीकेशन है वो आपको इकतीस एक दो हज़ार बाईस से स्टार्ट होगा। स्टार्ट डेट जो ऑनलाइन एप्लीकेशन रिसीव करने का डेट है इकतीस एक दो हज़ार बाईस से आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं और लास्ट डेट जो है वो इक्कीस फरवरी 2022 तक आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको जूनियर इंजीनियर सिविल इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो के अंत तक जरूर देखिए, लाइक नहीं किया तो जरूर से एक लाइक कर दीजिए। इसमें आप लोग को जो वैकेंसी दिख जाएगी यहाँ पर आपको एक नंबर में जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए, जिनमें कि आपको सैलरी जो है उनतीस हज़ार छः सौ से लेकर के एक लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ तक आपको मिलने वाली है। उसी के बाद दूसरे नंबर पर है जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल का सेम सैलरी है। तीसरे नंबर पर जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल का। इसमें आप क्वालिफिकेशन को लेकर के डिटेल्स में यहाँ पर दिया गया है, जो कि क्वालिफिकेशन आपका रहने वाला है सभी ब्रांच में आपका सिविल, सिविल मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल से डिप्लोमा होना चाहिए। इसमें एक चीज़ मेंशन करके लिखा गया है जो कि आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हैं, full time regular diploma in civil engineering from government recognised institute with minimum sixty percent mark और इक्विवेलेंट ग्रेड। उसके बाद हाईलाइटेड करके लिखा गया है कि higher technical qualification like BE BTech without the essential qualification that is full time regular diploma is not eligible या अलाउड। तो इसका मतलब यही कि अगर आप लोग डिप्लोमा किए हैं सिविल इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल से तो आप लोग इसमें एलिजिबल हैं ही। अगर आप लोग बीई बीटेक किए हैं ओनली विदा विदाउट डिप्लोमा तो आप लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं है। अगर आप लोग डिप्लोमा करने के बाद बीई बीटेक किए हैं सेम ब्रांच में तो आप लोग इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज आप लोग इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। ये इसमें साफ साफ मेंशन करके लिखा गया है कि जो भी हायर टेक्निकल क्वालिफिकेशन है जैसे कि बीई बीटेक, अगर आप लोग विदाउट डिप्लोमा किए किए हो तो आप लोग इसमें एलिजिबल नहीं है, अप्लाई नहीं कर सकते हैं। ये इसमें साफ साफ मेंशन करके लिखा गया है। वहीं इसमें एज लिमिट की बात करें तो एक फरवरी 2022 के अनुसार से आपका जो एज लिमिट है, अपर एज लिमिट, इसमें थर्टी इयर्स रखा गया है। और वैकेंसी की बात करें तो जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए 68 पोस्ट के लिए वैकेंसी निकली है। वहीं पर मैकेनिकल की बात करें तो मैकेनिकल में 31 पोस्ट के लिए वैकेंसी निकली है और इलेक्ट्रिकल में 34 पोस्ट के लिए वैकेंसी निकली है। और कैटेगरी वाइज करके आपको रिजर्वेशन के तौर पर आपको इस तरह से देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अलग अलग कैटेगरी के अनुसार से, अलग अलग पोस्ट के अनुसार से आपको सभी जो रिजर्वेशन है इस तरह से दिया गया है। अलग अलग कैटेगरी के S C, S T, O B C, E W S और you are category में आपको वैकेंसी इस तरह से देखने के लिए मिल जाएगी। ये एक परमानेंट जॉब है तो आप लोग को इसमें ज़रूर से अप्लाई करना चाहिए। बात करते हैं इसमें एप्लीकेशन फ़ी की, तो एप्लीकेशन फ़ी के तौर पर जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उन लोगों को इसमें दो सौ पंचानवे रुपये का एप्लीकेशन फ़ी पे करने होंगे। और जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो S C, S T, P W D या ई एक्स सर्विसमैन से बिलोंग करते हैं उन लोगों को इसमें कोई भी एप्लीकेशन फ़ी पे करने की ज़रूरत नहीं है। और जो इससे पहले वैकेंसी कैंसिल हुई थी NHPC junior engineer का, उन लोगों का जो एप्लीकेशन फ़ी था उन जो भी मोड से आप पे किए थे उन लोगों को उसी पे पेमेंट मेथड में आप लोगों को रिफ़ंड कर दिया है। बहुत सारे कैंडिडेट को रिफ़ंड कर दिया गया, मेल आया हुआ होगा। आप लोग जो भी कैंडिडेट इसमें इससे पहले अप्लाई किए होंगे उन वो लोग अपना मेल खोल के चेक कीजिए कि आपको इसका जो एप्लीकेशन फ़ी है रिफ़ंड वाला वो आया है कि नहीं। अगर आपको मेल मिल गया होगा तो आपको ज़रूर से आप जो भी पेमेंट मेथड से पे किए होंगे उन पेमेंट मेथड में आपका अकाउंट में आ जाएगा पैसा। और जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो साइबर कैफ़े से पे किए फॉर्म भरवाए होंगे उन लोग अगर साइबर कैफ़े वाला अपने अकाउंट से पैसा कटाया होगा तो उसी के अकाउंट में पैसा जाएगा, तो उस केस में आप लोगों को एप्लीकेशन फ़ी जो रिफंड किया हुआ पैसा आपको नहीं मिलने वाला है। जो अगर अपने अकाउंट से कटाए होंगे तो आप लोग ध्यान रखिए, कोई भी फॉर्म भरते हैं तो अपने खुद के अकाउंट से पैसा कटाइए, खुद से फॉर्म भरिए। और जिन लोगों को इसमें साइबर कैफ़े और से भरते हैं तो उन लोगों को बोलिए कि हम अपने अकाउंट से पैसा कटाएंगे, तो आप वहाँ पर आप लोग अपने अकाउंट से यूपीआई, भीम यूपीआई, पेटीएम, फ़ोनपे सभी तरह से रहता है, या आप उसको वहाँ से पैसा कटा सकते हैं। तो ये चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। इसमें जो अभी इनसे रिलेटेड जो भी सारा एग्जामिनेशन सेंटर होने वाला है वो इसमें दिया गया है, वो भी मैं आप लोग को बता देता हूँ कि आपका जो सिलेक्शन एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ कहाँ पर होने वाला है। बाईस सिटी टोटल 22 सिटी जगह पर आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा, जो कि है अहमदाबाद, बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, चेन्नई, देहरादून, दिल्ली, गंगटोक, गुवाहाटी, हैदराबाद, ईटानगर, जयपुर, जम्मू, कोची, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई, पणजी, रांची और रायपुर एंड शिमला। ये सभी टोटल 22 सिटी पर आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा, जो कि आप लोग देख सकते हैं। अब बात करते हैं कि इसका सिलेक्शन प्रोसेस का, तो सिलेक्शन प्रोसेस आपका सीबीटी एग्जाम लिया जाएगा, ऑनलाइन टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा, उनके आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन होने वाला है। इसमें आपका जो मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन है वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा, जिनमें कि आपको तीन पार्ट का क्वेश्चंस रहेगा, इंग्लिश और हिंदी दोनों में आपका क्वेश्चंस आएंगे। जूनियर इंजीनियर सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल के लिए 200 क्वेश्चंस का आपका एग्जाम होगा, जिनमें कि 140 क्वेश्चन जो भी आपका ब्रांच है जैसे कि सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन होगा, और तीस ठो क्वेश्चन जो है वो जनरल अवेयरनेस से रहेगा और थर्टी क्वेश्चन आपका रीजनिंग से रहेगा। तो ये टोटल 200 क्वेश्चंस का आपका एग्जाम्स होगा, जिनके लिए आपको टाइम दिया जाएगा तीन घंटे का। 200 क्वेश्चन पे आपको 180 मिनट का टाइम दिया जाएगा और टोटल 200 मार्क्स का क्वेश्चन होगा। इनमें आप लोगों को जो निगेटिव मार्किंग जो है 0.25 का रखा गया है, वन फोर्थ का निगेटिव मार्किंग आपको देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद जनरल इन्फॉर्मेशन एंड इंस्ट्रक्शन में आपको यहाँ पर देख सकते हैं only Indian nationals are eligible to apply. तो जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं ऑल इंडिया से बिलोंग करते हैं, आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद फिर एक बार यहाँ पर लिखा गया है कि जो भी ऐसे candidate having B B tech without the essential qualification that is full time regular diploma concern discipline are not eligible to apply. उसके बाद बात करते हैं कट ऑफ डेट की। तो जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो एक फरवरी दो तक अपना क्वालिफिकेशन कंप्लीट कर लिए हैं, जैसे कि अगर आप लोग डिप्लोमा बीटेक एक फरवरी 2022 तक से पहले कंप्लीट किए हैं तो आप लोग इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। आपकी एक कट ऑफ डेट है एक फरवरी 2022, इस डेट से पहले आपका जो भी सारा क्वालिफिकेशन है, सर्टिफिकेट है, इशू होने चाहिए। अगर आप लोग आप लोग फाइनल ईयर में भी है और एक फरवरी 2022 तक आपका जो सर्टिफिकेट है वो आपको आ जाता है तो आप लोग इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। एक फरवरी 2022 इसका कट ऑफ डेट रखा गया है। तो I hope आप इसको समझे होंगे। जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था मैंने आप लोग को बता दिया। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन, डाउट, क्वेरी रह गया होगा तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। इनसे रिलेटेड जो भी सारा लिंक्स है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा। आप लोग को ऑफिशियल वेबसाइट के नाम से अभी लिंक जो है एक्टिवेट एक्टिवेट नहीं किया गया है अप्लाई करने का। इकतीस जनवरी 2022 से आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you. Video को जरूर से लाइक कर दीजिए, आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिनसे कि टेक्निकल फील्ड की सभी वैकेंसी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो जरूर से एक लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट जरूर से करके रखिए, जिससे कि आने वाले ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। इस चैनल के माध्यम से आपको डिप्लोमा और बीटेक के सभी ब्रांच के लिए जॉब और वैकेंसी का अपडेट मिलती रहती है। साथ ही जो भी अपडेट आती है, एडमिट कार्ड, रिजल्ट, आंसर की, कट ऑफ जो भी आता है अपडेट डिप्लोमा और बीटेक से रिलेटेड होती है, वो भी मैं आप लोग को वीडियो के माध्यम से बताता हूँ। तो आप लोग अगर चैनल से जुड़े रहते हो तो कोई भी अपडेट आप मिस नहीं करोगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए देख सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल पर बहुत ही जल्द यहाँ पर 5.1 के सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं। तो अगर आप लोग अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से जरूर से ज्वाइन हो जाइए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, या अगर यूट्यूब चैनल का जो नाम है KKSINDIAN, वही अगर आप टेलीग्राम पर सर्च करोगे तो मेरा यहाँ पर चैनल मिल जाएगा। यहाँ से जुड़ के आप लोग जो भी मैं यूट्यूब चैनल पर वीडियो बनाता हूँ उनमें जो भी एडवर्टाइजमेंट नोटिस दिखाता हूँ वो सभी मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल देता हूँ। तो आप लोग यहाँ से जुड़ के उसको आसानी से डाउनलोड कर सकते हो और पढ़।